कार्तिक मास्की कृष्ण पक्ष्टी चतुर्दशी को नरक चतुर्दशी कहा जाता है कुछ स्थानों पर इसे ही रूप चतुर्दशी, रूप चौदस और छोटी दिपावली के नाम से भी जाना जाता है नरक चतुर्दशी के दिन दीप्दान और उजा का विधान है देन नरकासुर नामक एकराप्ठिस का वद किया था नरकासुर नी 16,000 कन्याओं को बंदी बना के रखा हुआ था नरकासुर का वद करके श्री कृष्ण भगवाल ने कन्याओं को बंदन मुक्त करवाया इन कन्याओं ने श्री कृष्ण से कहा कि समाज उन्हीं स्विकार नहीं करेगा एते आप कोई उपाय करें समाज में इन कन्याओं को सम्मान दिलाने के लिए सत्यभामा के सयोग से श्री कृष्ण ने इन सभी कन्याओं से विवा कर लिया नरकासुर का वद और 16,000 कन्यों के बंदर्मुथ होने की उपलक्ष में नरक चतुरदसी के दिन दीबदान की परंपरा शुरू हुई एक अन्यमान्यता की अनुसार नरक चतुरदसी के दिन सुगर स्नान करके यम्राज की पूजा और संध्या की समय दीबदान करने से नरक की यातनाव और अकाल मरत्यु का भय दूर होता है इस कारण भी नरक चतुरदसी के दिन दीबदान और पूजा का विधान है इसे नरक रिग्निर्वान चतुर्दसी भी कहा जाता है इसके पीछे एक पौरानिक कता है जो इस प्रकार से है एक समय एक प्रतापी राजा थे जिनका नाम था रंती देव सबाहों से बहुती शांत एवन पुन्य आत्मा उन्होंने कभी भी गलत गलते से भी किसी का आहित नहीं किया उनकी मत्यू का समय आया यम ने दूतों को बेजा तब उन्हें पता चला कि उन्हें मौक्ष नहीं बलकि नरक मिला है तब उन्होंने पूचा कि जब मैंने कोई पाक नहीं किया तो मुझे नरक यो भोगना पड़ रहा है उन्होंने यमदूतों से इसका कारण पूछा तब उन्होंने बताया कि एक बार अज्यानता वस आपके द्वारा से एक द्रावन भूका चला गया था इसी के कारण आपका नरक योग है तब राजा रंती ने हाथ चोड़कर यमराज से कुछ समय देने को कहा ताकि वे अपनी करने को सुधार सके उनके अच्छी आश्रण के कारण उन्हें ये मोका दिया गया तब राजा रंती ने अपने गुरू से सारे बात कही और उपाय बताने का अग्रे किया तब गुरू ने सला दी कि वे हजार ब्रामनों को भोजन कराए और उन्चे श्रमा मांगे रंती देव ने ऐसा ही किया उनके कारे से सभी ब्रामन तसन हुए और उन्हें आश्रवात के फल से रंती देव को मोक्ष मिला वह दिन का तिक मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दसी था इसी लिए इस दिन को नरक निर्वान चतुर्दसी कहा जाता है भविश्य पुरान के अनिसान नरक चतुर्दसी के दिन सुभाई के समय नरक के भई को दूर करने के लिए सनान का बड़ा ही महत्तु है यह माना जाता है कि जो भी इस दिन का सनान करता है वह नरक जाने से बच सकता है अभ्यंग स्नान के दोरान उप्टन के लिए दिल के तेल का प्रियोग किया जाता है स्नान के समय अपामार्ग अथार चिछड़ा के पत्ते कोसिर के उपर गुमाते हुए ऐसा बोलना चाहिए हरे पापम पापमार्ग भ्रामिमानम पुनः पुनः आपदम किल विशम चापी ममा पहर सरवशर अपामार्ग नमस्तेस्तू सरीरं मंशोधै स्नान करने का भी मुवरत है भारती समय अनुसा सुबह पांच वज़े से लिखी 19 मिनट से शुरू होकर 6 बज़ के 45 मिनट तत का समय शुब है इस तिन शाम के समय अथा प्रदूश काल के समय लक्षमी गनेश जी की पूजा के साथ दियों की पूजा का भी विधान है और ये पूजा कुछ इस प्रकार से करनी चाहिए पाटे पर लाल कपड़े को फैलाएं उस पर लक्षमी गनेश जी की तस्वीर रखें एक थाली में ग्यारा दियें और एक चोमो का दियां रखें और दूसरे लाल कपड़े को एक प्लेट में फैलाएं उस पर चांदी के कुछ सिक्के रखें और अब सबसे पहले गनेश जी लक्षमी जी की तस्वीर को तिलग करें फिर गनेश जी लक्षमी जी की पंचोप चार पुजा करें और इसके लिए सबसे पहले गनेश जी लक्षमी जी को दीप दिखाएं और बोलें दीपम समर्पयामी उसके बार धूप दिखाएं और बोलें धूपम समर्पयामी और फिर इत्र वह है वो समर्पित करें और बोलें गंधम समर्पयामी उसके बाद जो कोई भी मिठाई बनाई हो उसका पोग लगाएं और बोलें नैवेद्यम समर्पयामी और उसके बाद में पुष्पों से उनकी पूजा अर्चना करें और बोलें पुष्पम समर्पयामी इसके बाद गनेशी रक्ष्मी जी की आर्थी करें और श्रिम स्वाहा श्रिम स्वाहा इस मंत्र का 108 बार जाब करें उसके परश्चाद दियों की पूजा करनी है और सिकों की रोली और चावल से पूजा करें और थोड़ा गुर चड़ाएं सभी दियों में थोड़े थोड़े चीनी के दाने या गुर के दाने डालें उसके बाद रोली और चावल से सभी दीपक की पूजा करें और मा लक्ष्मी से अपनी कृपादश्ची प्रदान करने की प्रात्ना करे जय लक्ष्मी मैं